साथ में पक्का वादा करो मुस्तफा का धामन मुखबत करते ना मेरे को समझ में नहीं आता मुखबत कैसी मेरे को याम नहीं मालूम साबरा साबरा जगन साबरा मेरे को नहीं मालूम यहां पर क्या बाकी मैं वहां घुजरात में देखता हूं बहुत सोके देखता हूं यह सर क इलाका बीमार है गरीब गरीब और ये इलाका यतीम और पीछे का इलाका जगात का मुस्तहीक इतने इतने इसे बार बनाता अभी करेगा क्या मालूं चोराए पे जाएगा जहां देखेगा बहुत सारे देखने वाले वहाँ जाकर यो करेगा क्या प्रॉब्लम होगा जुए पड़ गई एक तो तीनों तरह से टकला कितना खराब दिखता एक कार्टून जैसा नजर आता बोलो सही बोल रहा हो गलत बोल रहा हो अच्छा एक बात आपको बता हूं आपको शायद मालूम नहीं होगा क्योंकि छोटे-छोटे बच्चों को एक उम्मत आईगी जिसके सर के कुछ हिस्से पर बाल होंगे कुछ हिस्से पर बाल नहीं होंगे बले कल्मा पढ़ते होंगे मगर 24 गंटे उनके सर पर अल्ला की लानत उतरती होगी इतने उलमाए बहुत घरीभी का जमाना भी होता है, और हमारे पड़े फटे होते हैं, बोलो हमारे कपड़े, तो हम लोग मालुम शर्मा रोघे जैसा ये उल्टा फटा होता था था ना तो हम उसको ऐसा कर देते थे ताकि किसी को पता न चले कि फटा हुआ कि फटा हुआ कपड़ा पहना अच्छा नहीं है आज उल्टा मामला है लोग फटे हुए कपड़े को स्टाइल गोलते हैं यहां भी बैटे हों यह इसे बेवकूफ है और ज गुष्य हो गया लेकिन क्या हुआ क्यों गुष भी जूरा है का करी साविष्पर सामने मेelे को बिकारी बोले तो यह तो यहन देखाा को आपको नहीं मालम यह तो style है style मैंने का style? क्या मतलब? style का क्या मतलब? तो उसने मुझे समझाया कौन से picture का नाम लिया आपने भूल गया का कोई picture रिलीज हुआ था का उसमें कोई hero था जो actor था ना उसने ऐसी jeans पहना था जो एक तरफ से फटी इधर से पटी का उसने पहना उसको देखकर सबने उसकी copy करना शुरू कर दिया मैं उस वक्त थोड़ी ज़र उसको देखा मैंने का अच्छा उसने पहना तो सबने पहना मैंने का नहीं पहना होता तो ता तो बयान में भी कोई नहीं बैठता नहीं बात समझ में आरी के नहीं आरी है जी वो गरीब मामला मेरे प्यारों सच बताओ भाई हमारे नभी से बढ़कर कोई नभी कौन-कौन महबबत करता है एक दम सही सही बोलना साथ में बो भाई मुस्तफा का दामन बहुत बढ़ा वाक्या सुनाने जा रहा हूँ ताके महबबत करने वालों को पता चलेगा कि महबबत किसको कहते मेरे दोस्तों एक मरतबा हमारे नभी बैठे बोलो हमारे नभी बैठे सहाब़ किराम भी बैठे एक सहाबी सामने से आए शायद नहीं नहीं मुसल्मान हुए होंगे उनकी उंगली में सोने की अंगोठी बोलो उनकी उंगली में सोने की और मर्दों के लिए सोना पहनना हराम बोलो बोलो मर्दों के लिए सोना पहनना और उनकी उंगली में सोने की अब उनको नहीं मालूम होगा वो खड़े हुए और वो इधर आ गए तो हमारे नभी ऐसे हो गए इधर देखने लगे वो सहाबी उठके फिर इधर आए जैसे इधर आए तो दूसरे एक सहाबी जिनका नाम हदरत अब्दुल्ला इबन अब्बास बलो क्या नाम हदरत अब्दुल्ला उन्होंने उनके पाओ पर यूँ हाथ मारा और का क्या कर रहे हो हमारे नभी इधर जा रहे तुम उधर जा रहे हो हमारे नभी उधर देख रहे हो तुमने सोने की अंगोटी पहनी है हराम है उसके लिए हमारे नभी ने चैरा फेर दिया उन्होंने का ओ, मैंने सोने की अंगोटी पहने हराम है, मुझे तो मालूम ही नहीं था, यू अंगोटी निकाली और मैदन में फिक दी, बोलो मैदन में, और फिर हमारे नभी के सामने बैठ गए, हमारे नभी उनको देखकर मुस्कुराने लगे, और क्या फरमाया, अच्छा हुआ, तरीके के खिलाफ जाता है मैं कयामत में भी अपना चेहरा उससे हटा दूँगा जैसे दुनिया में मैंने चेहरा फिर दिया जो मेरे तरीके के खिलाफ होगा कयामत में में मेरा चेहरा फिर दूँगा अब सुना मजलिस हो गई बो मजलिस हो गई सब जाने लगे, तो वो भी जाने लगे तो वो अब्दल्ला इबन अबास ने उनको बुलाया ए भाई, इधर आ, जा सोने के अंगोटी उठा ले, जहां तुने फेका है वहाँ, उठा ले, क्योंकि मर्दों के लिए पेनना हराम है, औरतों के लिए सोना पेनना हराम, ने का उठा ले, जाके अपनी बीवी को दे देना अरे अपनी बेटी को देना, अपनी बेहन को देना, अरे घर की किसी औरत को दे देना, मर्दों के लिए पेनना हराम है, औरतों के लिए पेनना हराम जा उठा लो, तो जिसको चाहे ले ले लेकिन मैं उस चीज़ को नहीं देखोंगा जिसको मेरे नभी ने उसकी वज़ा से चेहरे को फेड़ दिया मेरे प्यारो तो हमारा पूरा बोड़ी कपड़ा कियामत में अगर नभी ने चेहरा फेड़ दिया तो क्या करेंगे मेरे प्यारो यह देखो कितने सारे बेठे चेहरे पे दाड़ी नहीं है आप आसो मत सिद्ध मेरे को जवाब दे दो भाई हमारे नभी के चेहरे पे दाड़ी नहीं थी या नहीं थी पूरा मजमा बोलेगा एक आदमी के बोलने से काम नहीं चलेगा बोलो हमारे नभी के चेहरे पे दाड़ी कावाद नहीं आरी बोलो हमारे नभी के चेहरे पे दाड़ी थी अबू बकर सब सब साथ में बोले हदर अबू बकर हदर अमर हदर अुस्मान हदर अली हदरत हुसेन जितने अल्ला के वली गुजरे पीरा ने पीर घौस पाक बोलो शेक अब्दुलकादिर जीला नी उनके चेहरे पे दाड़ी थी अजमेर वाले बाबा खाजा मुईन उजिन चिष्टी बोलो उनके चेहरे पे दाड़ी थी देली में आराम करने वाले खाजा निजम मुदिन उलिया उनके चेहरे पे दाड़ी थी खाजा रोशन चिराग उनके चेहरे पे दाड़ी थी खाजा आमीर खुसरो उनके चेहरे पे दाड़ी थी अल्ला की कसम कोई वली वली नहीं बनता जब तक नभी के चेहरे को अपना चेहरा नहीं बनाता तो मेरे प्यारो यहां तो बहुत सारे बैठे कोई प्रॉब्लम है साबड़ा में यहां कोई प्रॉब्लम है दाड़ी का तो फिर काई को नहीं क्योंकि एक बात दें नारास मत होना लेकिन एक लिगन सीधी बात में बोलता हूं पूरी दुनिया में मर्दों को दारी आ थी ओड़ी आती ओरतों को आवज नहीं आ रही आपकी ओरतों को और बुलनदा आवश से बढ़ा चाहिए के नहीं रखना चाहिए कौन कौन तैयारे हाथ उपर करे और साथ में बोले बाई सिफदाडी की बात नहीं अपनी पूरी बोडी लेवल के साथ बात करे और बोले मुस्तफा का दामन साथ में बोले हमारे नभी से बढ़ कर कोई नभी हमारे पेगंबर से बढ़कर कोई पेगंबर हमारे रसूल से बढ़कर कोई रसूल मुहबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब